जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Khaki Talk में। मैं हूं आपका दोस्त, आपका भाई अनुज सिंह, लेकर आया हूं आपके लिए एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो। तो उन सभी बच्चों के लिए खुशखबरी है जिन्होंने बिहार विधान परिषद में फॉर्म डाला था। कई पदों के लिए वैकेंसी निकाली गई थी, बार बार एग्जाम की डेट रीशेड्यूल हो रही थी, लेकिन इस बार ऑफिशियली नोटिस निकाल दी गई है और बताया गया है कि किस पद के लिए कब कब एग्ज़ाम होगा। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं और जानते हैं कि क्या है इस नोटिस में। इस नोटिस के अकॉर्डिंग इस नोटिस की जो संख्या है जीरो एक बटे चौबीस, जीरो दो बटे चौबीस तथा जीरो तीन बटे चौबीस के अंतर्गत रिक्त पदों पर सीधी भर्ती हेतु परीक्षा का कार्यक्रम निम्नवत निर्धारित किया गया है। अब यहाँ पर सबसे पहले आपको विज्ञापन संख्या एवं पद नाम, दूसरे पर प्रवेश पत्र निर्गत की तिथि और तीसरे नंबर पर परीक्षा का स्वरूप और चौथे नंबर पर दिया गया है कि ये परीक्षा कब आयोजित की जाएगी। ठीक है, तो सबसे पहले जानते हैं कि विज्ञापन संख्या जीरो एक बटे चौबीस में क्या था। पद नाम था प्रतिवेदक। प्रतिवेदक का जो प्रवेश पत्र आपका निर्गत होगा वो दस छः दो हज़ार चौबीस को शाम छः बजे से निर्गत होना चालू हो जाएगा। परीक्षा का जो स्वरूप रहेगा वो हिंदी आशुलिपिक जांच परीक्षा तथा हिंदी एवं अंग्रेजी टंकण M S office word processing जांच परीक्षा। परीक्षा की जो तिथि निर्धारित की गई है वो है चौदह छः दो हज़ार चौबीस। ठीक है, इसी तरीके से विज्ञापन संख्या दो बटे दो हज़ार चौबीस, पद का नाम है सहायक प्रशाखा प्राधिकारी, सॉरी सहायक प्रशाखा पदाधिकारी। इसमें जो प्रवेश पत्र आपका निर्गत होगा वो 18 जून से आपका प्रवेश पत्र मिलने लगेगा शाम छः बजे से। परीक्षा का जो स्वरूप रहेगा प्रारंभिक परीक्षा आपसे यहाँ पर ली जाएगी और इसकी जो डेट निर्धारित की गई है वो 23 जून रखी गई है। इसी तरीके से विज्ञापन संख्या दो बटे चौबीस डाटा एंट्री ऑपरेटर का ये पद है। इसमें प्रवेश पत्र आपको एक सात दो हज़ार चौबीस यानी कि पहली जुलाई से आपका प्रवेश पत्र छः बजे से मिलना चालू होगा। आपकी प्री एग्ज़ाम होगा इसमें और जो परीक्षा होगी प्रथम पाली में सात सात दो हज़ार चौबीस यानी कि सात जुलाई को प्रथम पाली में आपकी परीक्षा आयोजित कराई जाएगी। इसी तरीके से विज्ञापन संख्या दो बटे दो हज़ार चौबीस आशुलिपिक की ये परीक्षा होगी। इसमें जो प्रवेश पत्र आपका निर्गत होगा वो एक जुलाई से ही मिलेगा। जिस तरीके से डाटा एंट्री ऑपरेटर का मिलेगा उसी तरीके से एक जुलाई का इसका भी प्रवेश पत्र आ जाएगा और इसमें भी आपकी प्रारंभिक परीक्षा यानी कि प्री होगी द्वितीय पाली में। सात तारीख को मतलब डाटा एंट्री ऑपरेटर का होगा और सात तारीख को द्वितीय पाली में आशु लिपिक की भी परीक्षा हो जाएगी। तो जिन लोगों ने दोनों ही ये फॉर्म डाले हैं उनके लिए अच्छी खबर है कि वो सुबह में डाटा एंट्री का एग्ज़ाम दे दें और शाम को आशु लिपिक का दे दें। इसी तरीके से कार्यालय परिचयी रात्रि पहरी, कार्यालय परिचयी दरबान और कार्यालय परिचयी सफाई कर्मी की जो वैकेंसी का फॉर्म आया था उसके प्रवेश पत्र आपको अट्ठारह छः दो हज़ार चौबीस को शाम छः बजे से मिलना चालू हो जाएंगे। इसमें आपका प्री एग्जाम होगा और ये प्रथम पाली में तेईस जून को प्रारंभ कराया जाएगा, मतलब तेईस जून को आपको ये एग्ज़ाम देना होगा। ठीक है, आगे नोटिस में लिखा है तिथियों में संशोधन होने पर इसकी सूचना बिहार विधान परिषद की वेबसाइट, जो इन्होंने ऑफिशियल वेबसाइट है, पर प्रकाशित की जाएगी। अब देख लीजिए, यहाँ भी कंट्रोवर्सी हो गई कि अभी भी इसमें संशोधन हो सकता है, लेकिन आप ये मान के चलिए कि अब आपका ये एग्ज़ाम पूरी तरीके से हो जाएगा, कोई भी दिक्कत इसमें अब आने वाली नहीं, क्योंकि सारे इलेक्शन वगैरह सब हो चुके हैं। उपरोक्त जांच परीक्षा पटना स्थित केंद्रों पर आयोजित कराई जाएगी, मतलब कि जो आपका एग्ज़ाम होगा वो पटना में ही जो केंद्र बनाए जाएंगे वहीं पर होगी। अभ्यर्थी अपना रजिस्ट्रेशन आईडी एवं पासवर्ड के द्वारा ऑनलाइन लॉगिन के माध्यम से प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकते हैं। प्रवेश पत्र डाउनलोड करने के लिए बता दिया है कि आप अपना रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड डालकर इसको डाउनलोड कर सकते हैं। जिस कोर्ट में पद विज्ञापित हैं केवल उसी कोर्ट के अभ्यर्थी अपना प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकते हैं। मतलब साफ साफ यहाँ बता दिया गया है कि आपका जैसे मान लीजिए आशु लिपिक का एग्जाम है, तो आशु लिपिक का एग्जाम जिस डेट में होना है, जिस डेट में इसका प्रवेश पत्र डाउनलोड होगा केवल उसी दिन होगा, बाकी और किसी पद के लिए नहीं होगा। किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए हेल्पलाइन नंबर इन्होंने दे रखे हैं दो, इस पर आप सोमवार से शनिवार दस से पाँच बजे तक संपर्क कर सकते हैं। अब हेल्पलाइन नंबर पर कितनी बात होती है कितनी नहीं ये आप सभी जानते हैं, कब कब उठता है ये भी आप जानते हैं। एक मेल आईडी भी दे दी गई है कि इस पर भी आप अपनी क्वेरी डाल सकते हैं। ठीक है, और अभ्यर्थियों को डाक से बाई पोस्ट इसकी सूचना निर्गत नहीं की जाएगी, मतलब आप इसका इंतज़ार मत करिए, डायरेक्ट आप अपना प्रवेश पत्र डाउनलोड कर लीजिए। ठीक है, यही जानकारी थी, यही अपडेट था, सोचा क्यों ना आपके साथ शेयर किया जाए, उन बच्चों को बता दिया जाए जो सीरियसली इसकी तैयारी में लगे हुए थे। इससे रिलेटेड अगर कोई और भी अपडेट आता है, परीक्षा कैंसिल होती है या जो भी इससे रिलेटेड अपडेट होगा मैं आपको बता दूंगा। रिक्वेस्ट यही है कि चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। तो मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, तब तक आप सभी को जय हिंद, जय भारत।